Madhubani जिले के रहिका ककरौल मुख्य पथ पर बाइक सवार की लापरवाही से बड़ा हादसा होने से एक की मौत हो गई तो तीन लोग जख्मी हो गए। बाइक चालक राकेश कुमार चौपाल एवं सुमित दास तेज रफ्तार से बाइक लेकर जा रहे थे। रात के समय इनके बाइक से आयुष कुमार भगत, पूजा देवी, सोनी कुमारी एवं लाल धाई देवी इन चारों को जोरदार टक्कर लगी। लोगों ने जोर का आवाज सुनकर घटनास्थल पर पहुंचकर घटना में बुरी तरह जख्मियों को बचाने के प्रबंध में लग गए और घटना की जानकारी चंद फासले पर मौजूद रहिका थाना को दिया। थानाध्यक्ष अरुण कुमार बिना देर किए घटनास्थल पर पहुंचकर सभी जख्मियों को इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया, जहां सदर अस्पताल में इलाज के दौरान आयुष कुमार की कुछ देर बाद मृत्यु हो गई। अन्य तीनों जख्मी का इलाज जारी है। बाइक सवार दोनों युवक को बाइक के साथ पुलिस अपने कब्जे में लेकर कानूनी कार्रवाई करते हुए बाइक चालक को जेल भेज दिया है। वहीं मृतक आयुष कुमार के शव का पोस्टमार्टम काफी रात हो जाने से नहीं हो सका। सुबह में पोस्टमार्टम के बाद शव को परिजनों को सौंप दिया गया। घटना से पूरे गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। रफ्तार की कहर ने एक मासूम का जहां जान ले लिया है, वहीं तीन अन्य को जिंदगी और मौत के बीच जूझने की स्थिति में पहुंचा दिया है। सभी जख्मी एक ही परिवार के सदस्य हैं, जो दुर्गा पूजा देखने के लिए घर से निकले थे। इन्हें क्या पता था कि घर से निकलते ही तेज रफ्तार बाइक इनके लिए प्राण घातक बन जाएंगे। एक साथ चार चार को जोरदार टक्कर मार देंगे। बीएनपी न्यूज के लिए Madhubani से संवाददाता हरिशंभू की रिपोर्ट।